क्रिस्पी, करारी, सॉफ्ट, चटपटी पूड़ियाँ चाय के साथ खाने में बहुत मज़ा आता है। तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से मसालेदार चटपटी एक खस्ता पूड़ियाँ। और इन पूड़ियों को बनाकर आप एक से डेढ़ महीने के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको भी ये पूड़ियाँ ज़रूर पसंद आएंगी। Hello everyone, neelam's kitchen food में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो चलिए मज़ेदार चटपटी पूड़ियाँ बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर मिक्सिंग बाउल लिया है। इसमें हम डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। साथ ही हम इसमें आधा कप सूजी डालेंगे। जितना हमने आटा लिया है उसका आधा हमें सूजी डालना है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। इसे चम्मच से अच्छे से मिला देंगे और इसे मिलाने के बाद हम इसमें तेल डालेंगे मोयन के लिए। तो अभी मैं इसमें चार छोटा चम्मच के लगभग तेल डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिला देंगे। इसे मिलाने के बाद अगर इसमें तेल कम लगेगा तो हम और तेल डाल देंगे। इसे इस तरह से क्रम्बल करके मिलाइएगा तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो ये देखिए, इसमें जब इस तरह से लड्डू जैसा बनने लगे तब समझ लेना कि इसमें मोयन एकदम परफेक्ट है। तो हमें इसमें और तेल डालने की ज़रूरत नहीं है, उतने तेल में ही इसमें परफेक्ट मोयन लग गया है। हमें पूड़ियाँ चटपटी बना रहे हैं तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो इंच अदरक लिया है और दो हरी मिर्च ली है। तो हम क्या करेंगे, अदरक को टुकड़ों में काट कर इसमें डाल देंगे। छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। हरी मिर्च को भी काट कर डाल देंगे। इससे ना हमारी पूड़ियाँ बहुत चटपटी बनेंगी। साथ ही हम इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन डाल देंगे। आप चाहें तो अजवाइन को आटा के साथ भी डाल सकते हैं। एक छोटा चम्मच सौंफ डालेंगे। सौंफ ज़रूर डालिएगा, इससे पूड़ियों में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। छः सात काली मिर्च डाल देंगे और सभी चीज़ों को दरदरा कूट लेंगे। इसमें अदरक के बड़े टुकड़े नहीं रहना चाहिए, तो अदरक को अच्छे से कूट लीजिएगा। आप चाहें तो अदरक को ग्रेट करके भी ले सकते हैं और अगर आपके पास सिलबट्टा है तो आप इसे सिलबट्टे से भी पीस सकते हैं। तो ये देखिए, हमने इसे अच्छे से कूट लिया है। इन सभी चीज़ों को इस तरह से कूट कर डालने से पूड़ियों का टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। चटपटी और मसालेदार पूड़ियाँ बनकर तैयार होती हैं। अब हम ये मसाला आटे में डाल देंगे जिसमें हमने मोयन लगा कर रखा है। साथ ही एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर कलर के लिए। आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। एक छोटा चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च। एक छोटा चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर। आटे के साथ सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे।
दो छोटा चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को इस तरह से क्रश करके डालेंगे। कसूरी मेथी डालने से पूड़ियों में बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे गूँथेंगे। इसका हमें स्मूथ डो बना लेना है, क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है तो सूजी फूलती है, इसलिए हम इसका स्मूथ डो लगाएंगे। एक साथ ज़्यादा पानी मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए और इसे गूँथ लीजिए। जैसे कि हम पूड़ी के लिए डो लगाते हैं उससे थोड़ा सा गीला और रोटी के डो से हल्का सा सख्त डो लगाना है। तो मैंने हल्का सा स्मूथ डो लगा लिया है। अब हम इसे कवर करके पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और इसमें हमने जो सूजी डाली है वो भी अच्छे से फूल जाए। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। आटे के ऊपर एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे और तेल डालने के बाद इसे मसलते हुए गूंथेंगे। इसे मसल कर हल्का सा स्मूथ करेंगे, क्योंकि सेट होने के बाद आटा हल्का सा हार्ड हो जाता है। और इसे गूंथने के बाद इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसकी छोटी छोटी लोइयां बनाकर तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो इस तरह से छोटी छोटी लोइयां बनाकर भी पूड़ियाँ बना सकते हैं, या फिर मैं आपको एक तरीका और बताऊंगी। तो पहले हम इस लोई की पूड़ी बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह से लोई ले लीजिए और इसकी एकदम पतली पूड़ी बेलना है। इसे बेलने के लिए आटा या तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही आसानी से बेल जाती है। जितना papdi का साइज होता है इसे हमें उतना ही रखना है। ये देखिए, इसे हमें इतना पतला बेल लेना है। इसे इस तरह से पतली papdi बनाने से क्या होगा कि ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है जब आप इसे फ्राई करेंगे और एकदम खस्ता बनती है। तो मैंने इसे पतली पूड़ी की तरह बेल लिया है। अब आप चाहें तो इसे इस तरह से बनाकर प्लेट में रख सकते हैं, या फिर डो में से थोड़ा सा ज़्यादा पोर्शन लीजिए और इस तरह से बड़ी सी लोई बना लीजिए और बस इसे भी बेलना स्टार्ट कीजिए। एकदम पतली बड़ी सी पूड़ी बना लीजिए। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो एक साथ आठ से दस papdi बन जाएंगी। तो ये देखिए, इस तरह से पतला बेल लेना है और बस इस तरह से कोई भी गिलास या कटोरी ले लीजिए और एक साइड से इस तरह से पूड़ियों को काट लीजिए। ये पूड़ियाँ एकदम papdi की साइज की कटकर तैयार होंगी। इस तरह से बनाने से हमारा काम भी आसान हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि इसकी एक साथ नौ पूड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। और ये जो किनारे किनारे एक्स्ट्रा आटा है इसे हटा दीजिए और इसकी भी बाद में पूड़ियाँ बना लीजिए। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि ये कितनी बढ़िया पूड़ी बनकर तैयार हुई है। इसे हम प्लेट में रख लेते हैं और सारी पूड़ियों को भी प्लेट में रख लेते हैं।
इसी तरह से बाकी के डो की पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर सारी पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं, ये देखिए। अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। इन्हें फ्राई करने के लिए मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छा गरम हो गया है, एक बार चेक कर लेते हैं। तो थोड़ा सा आटा हम तेल में डालेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसमें बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं, यानी कि हमारा तेल गरम हो गया है। इन्हें फ्राई करने के लिए तेल ना ही बहुत ज़्यादा गरम और ना ही बहुत ज़्यादा कम गरम होना चाहिए, बस मीडियम गरम होना चाहिए। एक बार में जितनी पूड़ियाँ आसानी से आ जाएं उतनी पूड़ियाँ तेल में डाल दीजिए और गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा। पूड़ियों को उलट पुलट करते हुए मीडियम फ्लेम पर इनमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। इन्हें हाई फ्लेम पर मत फ्राई कीजिएगा, नहीं तो इनमें ऊपर से तो जल्दी ब्राउन कलर आ जाएगा और ये अंदर से कच्ची रह जाएंगी, क्रिस्पी भी नहीं बनेगी। ये तीन से चार मिनट में बहुत अच्छे से सिक जाती हैं। इनका कलर हमें बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस इनमें हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए तो हमें इन्हें निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं कि इनमें हल्का सा ब्राउन कलर आ गया है। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं। बहुत क्रिस्पी और खस्ता पूड़ियाँ बनकर तैयार हुई हैं। आप देख सकते हैं इनका कलर कितना बढ़िया लग रहा है। इसी तरीके से बाकी की पूड़ियों को भी फ्राई कर लेते हैं। इन्हें हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बनकर तैयार होंगी। तो ये हमारा सेकंड बैच भी फ्राई हो गया है। अब हम इसे भी निकाल लेते हैं उसी प्लेट में। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इन्हें बनाकर एक से डेढ़ महीने स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो हमने सारी पूड़ियों को फ्राई कर लिया है। बहुत टेस्टी चटपटी पूड़ियाँ बनकर तैयार हुई हैं। हमने इसमें अदरक, हरी मिर्च और कुछ मसाले डाले हैं, जिसकी वजह से ये पूड़ियाँ बहुत चटपटी मसालेदार बनकर तैयार हुई हैं। मैं आपको एक पूड़ी तोड़कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये कितनी क्रिस्पी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। एकदम कुरकुरी पूड़ी बनी है। आप इसकी आवाज़ सुन रहे हैं। आप इसे ब्रेकफास्ट में खाइए या फिर शाम की चाय के साथ खाइए, ये खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। तो फ्रेंड्स, आप इन पूड़ियों को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताना मत भूलिएगा कि आपको ये पूड़ियाँ कैसी लगी। अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.